सो फ्रेंड्स, ये है मेरा iPhone 6s, जिसके बारे में आप लोगों को मैं पूरी जानकारी दूंगा कि इसकी बैटरी कैसी क्या है और आप अगर ख़रीदते हो ये फ़ोन और कितने दिनों बाद इसकी जो Battery Health है वो कितनी हो जाती है। सो फ्रेंड्स, पूरी सारी जानकारी आपको इस video में मिल जाएगी, तो पूरी वीडियो देखिएगा दोस्तों। सो ये फ़ोन मैंने लिया था नवंबर में दोस्तों, नवंबर 2019। सो अभी तक आप जोड़ लीजिए कितना टाइम हो गया, सात महीने हो गए करीब। और इन सात महीनों में दोस्तों इस फ़ोन की जो Battery Health है वो 93% पे आ गई है। मतलब कि Battery Health जो 100% होती है जब आप ख़रीदते हो इस फ़ोन को और इसको जब बार बार आप चार्ज करते हो, सो उसके बाद इसकी जो आईफोन की जो बैटरी होती है वो थोड़ी धीरे धीरे कम होती जाती है। सो आप मेरी Battery Health देख लीजिए दोस्तों, ये है 93%। मेरे जो फ़ोन की Battery Health है मैक्सिमम, मैं इसको 93% तक चार्ज कर सकता हूँ। अब आप लोग ऐसा मत सोचिए कि 93% के बाद ये चार्ज नहीं होती है। जब आप इसको चार्ज करते हो तो ये आपको 100% तक चार्ज होती हुई दिखेगी, लेकिन इसकी जो Battery Health आप बोलते हैं आईफोन की, वो सिर्फ 93% रह गई है। अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप इसको 100% चार्ज कर लेते हो तो ये कितनी देर तक चलता है। मेरा फ़ोन देख लीजिए, स्क्रीन टाइम है, मैं कितनी देर यूज़ कर चुका हूँ, क्या-क्या यूज़ करता हूँ। सो मैं अपने अगर पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ तो दोस्तों, मैं सबसे ज़्यादा अपने फ़ोन में यूट्यूब ही यूज़ करता हूँ। यूट्यूब पे वीडियो देखता हूँ, अपनी अपलोड करता हूँ। तो सबसे ज़्यादा मैं अपने फ़ोन में यूट्यूब ही यूज़ करता हूँ। फेसबुक, इंस्टाग्राम बहुत ही कम यूज़ करता हूँ। सो स्क्रीन टाइम मेरा तीन घंटे चार मिनट जो आप लोग देख रहे हो वो आज का है, वो सिर्फ यूट्यूब का ही है। इसके अलावा मैं बहुत कम कोई ऐप यूज़ करता हूँ। सो अगर आप हंड्रेड परसेंट मैं, मैं एक बार अगर चार्ज कर लेता हूँ, सो उसके बाद क्या-क्या करता हूँ वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। और उससे पहले आप लोग ये देख लीजिए, मैं एकदम लेटेस्ट वर्जन iOS 13.5.1 पे ही यूज़ कर रहा हूँ। मैं अपने आईफोन को हमेशा अपडेट ही रखता हूँ। कोई भी अपडेट आता है सो मैं वीडियो नहीं देखता हूँ कि इसको अपडेट करना चाहिए या नहीं, मैं अपडेट ज़रूर कर लेता हूँ, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जो कंपनियाँ हैं वो कुछ अच्छा ही अपने प्रोडक्ट को अच्छा करने के लिए ही अपडेट देती हैं, इसलिए मैं अपडेट ज़रूर करता हूँ। कोई भी अपडेट आता है, छोटा बड़ा कैसा भी, मैं अपडेट ज़रूर करता हूँ। और सबसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग भी अपने फ़ोन को अपडेट कीजिए। सो ये जो रही बात गेम की, अगर आप एक गेम, गेम खेलते हो, सो आजकल ज़्यादातर लोग ये फॉर्मल गेम, कैजुअल गेम कम खेलते हैं, सब लोग पबजी खेलते हैं। सो उसकी मैं बात नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि अगर आप पबजी की बात करोगे सो वो अलग ही मेथड है। मैं नॉर्मल गेम की बात करता हूँ। अगर आप ये जो सबवे सर्फर गेम है इसको आप अगर खेलते हो कंटिन्यू, दो तीन घंटे या फिर इसी गेम को अगर अब मैं बताऊँ खेलते हो इसी गेम, मतलब एक गेम तो कोई खेल ही नहीं सकता बराबर पबजी के अलावा। सो आप ये दो घंटे गेम गेम खेल सकते हो। अगर आप हंड्रेड परसेंट की अगर मैं बात करूँ, सो दो घंटे अगर आप लगातार इस गेम को खेलोगे, सो दो घंटे बाद आपकी जो बैटरी है वो करीब मान के चलिए फिफ्टी परसेंट तक आ जाएगी। अगर आप इस गेम को बराबर खेलते हो हंड्रेड परसेंट से दो घंटे के बाद ये गेम खेलते हुए आपकी जो बैटरी है वो पचास परसेंट कम हो जाएगी iPhone 6s की। और अगर हम दूसरे गेम्स की बात करें तो वो मैं कम खेलता हूँ और ऐप्स ज़्यादा फ़ोन में है नहीं, जो यूज़ के होते हैं वही मैं ऐप्स रखता हूँ। इस फ़ोन में दो जी बी रैम होती है और दो जी बी रैम एंड्रॉयड के छः जी बी रैम के आराम से मान सकते हो, छः जी बी के रैम बराबर है। हालांकि जब आप इसमें भी बहुत सारे ऐप डाउनलोड कर लेते हो तो इसकी जो बैटरी है वो बहुत जल्दी कम होने लगती है। फ़ोन उतना हैंग नहीं करता है जितना एंड्रॉयड में चार जी बी रैम होती है, उसमें आप ज़्यादा ऐप्स डाउनलोड कर लो तो वो हैंग करने लगता है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। सो यूट्यूब में ज़्यादा यूज़ करता हूँ इस फ़ोन में। और रही बात कॉल्स की, अगर आप कॉल यूज़ करते हो, फ़ोन पे बात करते हो, नॉर्मल जो कॉल होती है, अगर आप दो घंटे यूज़ बराबर कॉल करते हो तो दो घंटे में जो कॉल है वो ज़्यादा नहीं तो पंद्रह से बीस परसेंट बैटरी ख़त्म हो जाएगी अगर आप दो घंटे बराबर फ़ोन कॉल पे बात करते हो तो। सो मैं अपने फ़ोन में एक चीज़ और है, ये देखिए हॉटस्पॉट, इसको भी ऑन रखता हूँ। जब इसको ऑन रखता हूँ तो बैटरी कुछ ज़्यादा ही ख़त्म होती है। और मेन चीज़ है इसका ब्राइटनेस, ब्राइटनेस आपको हिसाब से रखना होता है क्योंकि ये ज़्यादातर ऑटोमेटिक पे ही रहता है। सो आप कहीं भी होते हो तो ज़्यादा बैटरी ख़त्म होने के चांसेस रहते हैं। और रही बात इसमें जो लो पावर मोड होता है बैटरी यूज़ करने का, उसको मैं कम यूज़ करता हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है उससे कोई ख़ास फ़र्क पड़ता नहीं है, बहुत कम फ़र्क पड़ता है। सो मैं इसमें यूट्यूब ज़्यादा यूज़ करता हूँ और जो हॉट स्पॉट है उसको भी बहुत ज़्यादा चलाता हूँ क्योंकि जो मेरा दूसरा फ़ोन है उसमें मैं रिचार्ज नहीं कराता हूँ क्योंकि आजकल सब रिचार्ज में रिचार्ज करवाना पड़ता है। सो मैं इसी में मेरा एक रिचार्ज है उसी से करवाता हूँ। और रही बात कैमरे की बात करें हम, सो दिन में अगर आप पाँच पाँच मिनट की दो चार वीडियो बना लोगे सो उससे कोई ख़ास बैटरी ख़त्म नहीं होती बैटरी। लेकिन हाँ, जब आप फ़ोटो खींचते हो तो मैं फ़ोटो की बात करूँ तो तकरीबन आप पचास फ़ोटो खींच सकते हो। पचास फ़ोटो खींचने के बाद इसकी बैटरी कम से कम बीस परसेंट और कम हो जाएगी दोस्तों, बीस परसेंट बैटरी ख़त्म हो जाएगी अगर आप पचास फ़ोटो खींचते हो तो। सो ये भी एक आपके हिसाब से प्लस माइनस पॉइंट हो सकता है। सो अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके जो रिव्यू हैं फ़्लिपकार्ट पे वो कुछ खास अच्छे नहीं हैं बोल सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से कहोगे तो वो रिव्यू अच्छे हैं। रिव्यू अच्छे बुरे वो डिपेंड करता है कि लोगों ने कैसे दिए हैं, क्योंकि उसमें लोग अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि उनको कैसा लगा। इस फ़ोन की जो बैटरी लाइफ है वही गड़बड़ करती है थोड़ी दोस्तों, बाकी इसकी जो परफॉर्मेंस है, साइज़ छोटा है दोस्तों, यूज़ करने के लिए वन हैंड में आराम से अच्छे से यूज़ कर सकते हो, उसके लिए बहुत बढ़िया है। और इसकी जो डिस्प्ले है वो भी बहुत बेहतरीन है, अच्छी तरीके से। आप एक फ़ोटो को एडिट कीजिए, वो एंड्रॉयड में देखिए उसमें, और वही फ़ोटो आप जब आईफोन में देखते हो सो काफ़ी डिफरेंस दिखता है दोनों चीज़ों में। सो अभी मैं आप लोगों को इसकी प्राइस के बारे में भी बताऊंगा कि इस समय इसकी प्राइस कितनी हो गई है। प्राइस इसकी दिन पर दिन कम होती जा रही है। इसकी प्राइस इस समय आई थिंक साढ़े पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास होगी। और अगर बात करें आईफोन सेवन की, सो उसकी प्राइस तीस हज़ार रुपये है इस समय। सो अगर आपके पास इतना बजट है तो वो भी ले सकते हो, लेकिन उसमें एक डिस एक चीज़ three point five M M audio jack नहीं मिलेगा। सो ये देखिए दोस्तों है iPhone six S gold colour में, जिसकी कीमत है दोस्तों पच्चीस हज़ार प्लस, पच्चीस हज़ार से कुछ ज़्यादा है प्राइस, आप लोग देख लीजिए, पच्चीस हज़ार चार सौ, पच्चीस हज़ार पाँच सौ। और अगर आप ऑफलाइन लेते हो तो वहाँ भी, भी इसकी तीस हज़ार के आसपास प्राइस मिलती है गाइज़। सो इसके जो प्रोसेसर, बैटरी वगैरह, डिस्प्ले, आप लोग बैटरी तो नहीं दिखाते हैं, वो बाकी देख लीजिए। और ये रही दोस्तों बैटरी रिव्यू देख लीजिए। इसकी जो बैटरी है वो ढाई परसेंट रेटिंग है, यानी फिफ्टी परसेंट कम है रेटिंग इसकी, सिर्फ बैटरी। बाकी परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, कैमरा, बाकी सब इस फ़ोन का बढ़िया है, लेकिन निराश आपको इसकी बैटरी ही कर सकती है। लेकिन इतनी बुरी भी नहीं है, छोटे फ़ोन के हिसाब से बहुत बढ़िया बैटरी है। और अगर हम चार्ज की बात करें सो ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट तक ले जाने में इसको दो घंटे में ये अच्छी तरीके से फुल चार्ज हो जाती है। और लेकिन आजकल के जो फ़ोन, एंड्रॉयड फ़ोन है, वो चार्जिंग होने में भी बहुत टाइम लगाते हैं, उस हिसाब से ये चार्ज बहुत जल्दी हो जाता है और ठीक ठाक है दोस्तों। इसकी जो बैटरी है बस वही थोड़ी डिसअपॉइंट करती है। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.